हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। WELCOME to ZAIKA MAZEDAAR। तो आज बनाएंगे झटपट से बन जाने वाला one pot cheesy chicken pasta। बहुत डिलीशियस बन के तैयार होगा और बहुत ही सिंपल इसकी रेसिपी है। तो चलें मज़ेदार सी रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। और वीडियो रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे ये 400 ग्राम्स का पेने pasta का पैकेट लिया है। अगर आपको मैं कप से मेजर करके बताऊँ तो ये मेजरिंग कप के हिसाब से ये जो है तकरीबन 4 कप के करीब पेने pasta है। अच्छा, यहाँ मैंने पेने pasta लिया है, आप चाहें तो मैकरोनी भी यूज़ कर सकते हैं या फिर किसी भी कट या शेप का आप pasta यूज़ कर सकते हैं। तो हम वन पॉट बना रहे हैं तो इसको भी हमें बॉईल नहीं करना है, बाकी की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो एक पतीली में मैंने थोड़ा सा पानी जो है तकरीबन 1 लीटर के करीब गर्म करने रख दिया था, बॉईल करने। और इसके अंदर हम डालेंगे टमाटर। टमाटर को हमें जो है इसकी स्किन उतारनी है, तो हम टमाटर को ऊपर से हल्का सा कट लगा के पानी के अंदर 6 से 7 मिनट तक उबालेंगे। तो ये मैंने 3 बड़े साइज़ के टमाटरों पे कट लगा के इसको उबाल लिया है और 6 से 7 मिनट गुजर जाने के बाद ये देखिए इसकी जो ना स्किन हटने लगी है। तो इसको निकाल लूँगी मैं और इसको जो है थोड़ा ठंडा होके इसकी स्किन उतार के इसका बारीक पेस्ट बना के तैयार करके साइड में रख लूँगी। तो चलें आप कुकिंग स्टार्ट कर लेते हैं, pasta बनाना शुरू कर लेते हैं। तो कढ़ाई के अंदर मैंने तकरीबन 2 टेबलस्पून के करीब तेल डाल दिया है और जब तेल थोड़ा गर्म हो गया तो इसके अंदर मैंने डाल दिए प्याज। एक बड़े साइज़ की प्याज को मैंने रफली चॉप कर लिया था। तो प्याज को जो है ना हमने हल्का सुनहरा होने तक फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए प्याज हल्की सी सुनहरी हो गई। तो अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है चिकन। ये 250 ग्राम के करीब मैंने बोनलेस चिकन लिया था, इसको बाइट साइज़ पीसेस में कट कर लिया है। चिकन को जो है मैंने प्याज में अच्छे से मिक्स कर दिया है। चिकन के साथ साथ ही हम इसके अंदर Lassan Adrak paste भी डाल देंगे ताकि वो और चिकन जो है दोनों चीज़ें अच्छे से भुन जाएँ। तो 1 टीस्पून के करीब मैंने इसमें Lassan Adrak paste डाला है। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको जो है मीडियम फ्लेम पे जो है ना चिकन का कलर चेंज होने तक और Lassan Adrak की कच्ची स्मेल जाने तक जो है इसको फ्राई करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं चिकन का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। तो अब इसके अंदर डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ी सी काली मिर्च 1/4 टीस्पून के करीब, और साथ में डाला है आधा चम्मच मैंने इसमें Dhaniya powder। इन सारी चीज़ों को पहले हम चिकन के साथ मिक्स कर लेंगे। इसको हमें अच्छे से भून लेना है। तो मसालों और चिकन को मैंने 1 से 2 मिनट फ्राई कर लिया है, भून लिया है। तो अब इसके अंदर जो हमने अभी टमाटर बॉईल किए थे ना उसको बारीक पेस्ट बना के मैंने इसको इसमें ऐड कर दिया है। टेस्ट के हिसाब से मैंने इसमें नमक डाल दिया है। अब टमाटर को हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे अच्छे से भून लेना है ताकि इसका कलर भी चेंज हो जाए और जो है टमाटर का जो कच्चापन है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। ये देखें इस तरीके से टमाटर हो गए हैं, इसका कलर भी चेंज हो चुका है और टमाटर बहुत अच्छे से भुन भी चुके हैं। अब इसके अंदर हम डाल देंगे पानी। 4 कप इसमें पानी जाएगा। 4 कप pasta था तो 4 कप इसमें पानी जाएगा, क्योंकि हम वन पॉट बना रहे हैं तो अलग से pasta को बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है। और पानी डालने के बाद इसके अंदर जो हमने pasta मैंने आपको दिखाया था वो सारा pasta मैंने इसमें पहले pasta इसमें ऐड कर दिया है और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और इसको जो है अब हम मीडियम फ्लेम पे 8 से 9 मिनट या फिर जितना भी आपका pasta कुकिंग टाइम उसके पैकेट पे लिखा हुआ है उस हिसाब से आप इसको कुक कर लीजिएगा।
नमक मुझे हल्का सा कम लगा तो मैंने अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लिया है। आप भी इस पॉइंट पे नमक टेस्ट करके इसको आप एडजस्ट कर लीजिएगा। और इसको जो है ना अब हम कुक कर लेते हैं, जितना जो है pasta कम्प्लीटली डन हो जाए। हल्का सा कच्चा रहना चाहिए, अलदानते रहना चाहिए, तभी वो pasta अच्छा लगता है। बिल्कुल ही मशी कर देंगे इस पॉइंट पे तो फिर pasta खाने में मज़ा नहीं आएगा। तो ये pasta ने सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया। मैंने बीच में एक से दो बार चम्मच चलाया था और pasta कम्प्लीटली डन है, जिस तरीके से मैंने बताया, हल्का सा अलदानते हैं, मैंने चेक किया है। तो चलें अब इसका आगे का प्रोसेस देख लेते हैं इसको चीज़ी बनाने के लिए। तो इसके अंदर मैंने जो डाल दिया है तकरीबन थ्री फोर टीस्पून के करीब जो Pizaa seasoning आती है ना, अगर आपके पास ऑरिगेनो वगैरह है, अगर Pizaa सीजनिंग नहीं है तो आप ऑरिगेनो इसमें डाल दें। Tomato Ketchup मैंने डाला है इसमें तकरीबन दो टेबल स्पून। चीज़ के लिए पहले मैं इसके अंदर डाल रही हूँ जो स्लाइस चीज़ आती है, तो ये चेडर स्लाइसेस हैं मेरे पास, ये मैंने इसमें जो है दो से तीन स्लाइसेस इसके अंदर डाल दिए हैं। और अब मैंने यहाँ पे ली है मोज़रेला चीज़, ये तकरीबन डेढ़ से दो कप के करीब मोज़रेला चीज़ है। तो सारी अभी नहीं डालनी है, मैंने बस दो मुट्ठी के करीब अभी डाली है। पहले इन सारी चीज़ को जो है हम pasta के साथ मिक्स कर देंगे ताकि चीज़ जो है ना अंदर तक चली जाए। और सब कुछ मिक्स करने के बाद जो रिमेनिंग चीज़ है ना वो मैंने pasta के ऊपर स्प्रेड की है। तो हम चीज़ी pasta बना रहे हैं तो ये कम्प्लीटली आपकी चॉइस है कि आप इसके ऊपर कितनी चीज़ डालना चाहते हैं, जितनी आपको पसंद है खाने में आप उस हिसाब से इसके ऊपर चीज़ डाल सकते हैं। तो मैंने ऑलमोस्ट जो है ना पूरा पॉट जो है ना हल्की उस लेयर से जो है ना चीज़ से इसको कवर कर दिया है। और इसको जो है अब हम ढक देंगे सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए, बस इतनी देर के लिए कि ये चीज़ जो है ना ये हल्की सी मेल्ट हो जाए। अच्छा, क्योंकि इसको हम अवन में नहीं बना रहे हैं तो चीज़ के ऊपर का कलर चेंज नहीं होगा, लेकिन चीज़ देखिए माशाल्लाह बिल्कुल परफेक्टली मेल्ट हो चुकी है और pasta बहुत ही डिलीशियस बन के तैयार हुआ है। लेकिन अगर आपको ऊपर थोड़ा सा ब्राउनी क्रस्ट इसका चाहिए चीज़ का, तो आप ये कर सकते हैं कि जब आपका ये चीज़ pasta रेडी हो जाए तो आप ये सारा pasta जो है ना एक सर्विंग डिश के अंदर, जो अवन प्रूफ डिश होती है ना, उसके अंदर आप उसको लेयर कर दें और ऊपर से चीज़ लगा के उसकी लेयर लगा के आप अवन के अंदर इसको ब्रॉयलर पे जो है ना आप ब्रॉयल कर लें दो से तीन मिनट, जब तक चीज़ का कलर चेंज नहीं हो जाता। तो दोनों तरफ तरीके से ये सर्व की जा सकती है, लेकिन मैं आपको ये बिना अवन के बता रही हूँ, तो ये मैंने आपको इसी तरीके से दिखाई है। तो इसको सर्व कर लिया है मैंने और ये हमारा मज़ेदार सा चीज़ी chicken pasta बन के तैयार हो चुका है। इफ्तार वगैरह में आप इसको एंजॉय कर सकते हैं, बहुत डिलीशियस बनता है। और वन पॉट है तो ज़्यादा बर्तन वगैरह भी यूज़ नहीं होंगे, क्योंकि Ramzan में मेन चीज़ तो बर्तन धोना हो जाता है। तो umeed है आपको आज की video recipe पसंद आई हुई। पसंद आई तो इसको जल्दी से like कीजिए, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल आइकन को हिट करना मत भूलिएगा ताकि मेरे आने वाली सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलें।